हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel physics classes में। बच्चों, आज एक बार फिर हम उपस्थित हैं एक नए टॉपिक के साथ, जिसका नाम है ethyl alcohol या एथिल अल्कोहल। क्या नाम है? एथिल अल्कोहल। ये छः नंबर में आपसे किस तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा, मैंने आपको दिखाया हुआ है यहाँ पर। एथिल अल्कोहल एथिल अल्कोहल बनाने की विधियों की रासायनिक समीकरण सहित व्याख्या कीजिए। निम्न के साथ रासायनिक अभिक्रिया भी लिखनी है। ठीक है, एथिलीन से एथिल अल्कोहल बनाने का रासायनिक समीकरण, एथिल अल्कोहल के रासायनिक गुण, स्टार्च से एथिल अल्कोहल, किण्वन द्वारा एथेनॉल, एथिल अल्कोहल के चार रासायनिक गुण। तो आप देख सकते हैं कितनी बार ये क्वेश्चन पूछा हुआ है यूपी बोर्ड में। ठीक है, तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं अपने छः नंबर में एथिल अल्कोहल। ठीक है, इससे पहले भी मैंने एक वीडियो डाल दिया है छः नंबर के क्वेश्चन पर, जिसका नाम था लिंग निर्धारण, सेक्स डिटर्मिनेशन। ठीक है, तो वो बायो का था, ये आपका chemistry का है। ठीक है, इसी तरह से आगे हम 10 से 12 वीडियो डालेंगे छः नंबर के क्वेश्चन पर, जिसमें से आपको छः क्वेश्चन मिल जाएंगे देखने के लिए, जिसमें से आपको तीन करने होंगे। ठीक है, तो जुड़े रहिए हमारे साथ और अपने दोस्तों में भी चैनल को शेयर कर दीजिए, जिससे कि वो भी इस चीज़ का फ़ायदा उठा सके। ठीक है, तो शेयर कीजिए और चैनल को क्या कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं हम एथिल अल्कोहल। किससे स्टार्ट करते हैं? एथिल अल्कोहल से। देखिए, ये इसका स्ट्रक्चर फॉर्मूला होता है एथिल अल्कोहल। देखते हैं क्या आपको लिखना कैसे है, ये मैं आपको समझा रहा हूँ। देखिए, सबसे पहले आपको लिखना है क्या, इसका रासायनिक नाम क्या है, रासायनिक नाम क्या लिखेंगे सबसे पहले इसका रासायनिक नाम। सबसे पहले रासायनिक नाम लिखेंगे, क्या होता है, एथिल अल्कोहल। क्या होता है, ethyl alcohol, ethyl alcohol. ठीक है, अब हम इसका रासायनिक सूत्र लिखेंगे। क्या लिखेंगे, रासायनिक सूत्र। रासायनिक सूत्र, इसका रासायनिक सूत्र क्या होगा, देखिए रासायनिक सूत्र में आप क्या लिखेंगे, C two H five O H, या आप लिख सकते हैं C S three C S two O H. आप देख सकते हैं दो सी है, एच पाँच है और ओ एच, तो कौन सा समूह होता है इसमें, ओ एच। ठीक है, कौन सा समूह होता है, ओ एच। तो रासायनिक सूत्र क्या होता है, C S three C S two O H. कैसे बनती है इसका संरचना, देखिए संरचना किस तरह से बनेगी? कितने कार्बन हैं? दो, एक, दो। कितने एच हैं इसके पास? एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, और इसके साथ जुड़ा होगा ओ और इसके साथ जुड़ा होगा एच। क्या जुड़ा होगा? O H. तो ये इसका संरचना सूत्र है। क्या है? संरचना सूत्र, संरचना सूत्र। उसके बाद देखेंगे हम क्या कि आईयूपीएसी नाम क्या होता है इसका। ठीक है, कौन सा नाम? आईयूपीएसी नाम क्या होता है? आईयूपीएसी नाम। तो इसका आईयूपीएसी नाम होता है क्या? आईयूपीएसी नाम क्या होता है? देखिए, आईयूपीएसी नेम क्या बनेगा इसका? इसका आईयूपीएसी नाम बनेगा एथेनॉल। क्या बनेगा? एथेनॉल। क्या होता है आईयूपीएसी नाम? एथेनॉल। क्या होगा? एथेनॉल। और इसका अगर पूछा जाए अन्य नाम, क्या पूछा जाए? अन्य नाम, ठीक है, अन्य नाम क्या होगा इसका अन्य नाम? इसका अन्य नाम क्या होगा बताइए? इसका अन्य नाम होगा क्या? अन्य नाम, ठीक है। तो इसके अन्य नाम में क्या आएगा? इसको बोलते हैं sprit of wine. क्या बोलते हैं? Spirit of wine. क्या बोलते हैं? Spirit of wine, ठीक है। या दूसरा नाम सिंपल एल्कोहल। क्या बोलते हैं? एल्कोहल। क्या बोलते हैं? एल्कोहल या एल्कोहल। तो इसका नाम क्या होता है? Spirit of wine या अल्कोहल। अब देखते हैं इसकी बनाने की विधि, इंपॉर्टेंट है क्या? बनाने, बनाने की विधि किस तरह से ये बनाया जाएगा, ठीक है। सारी विधि के बारे में हम पढ़ेंगे। सबसे पहले किससे बनाते हैं? नंबर वन, ठीक है, नंबर वन देखेंगे हम किससे बनाएंगे। नंबर वन बनाने की विधि किससे होगी? देखिए, तो बनाने की विधि सबसे पहले एथीन के हाइड्रोजनीकरण से। नंबर वन क्या है आपके पास? एथीन के हाइड्रोजनीकरण से। हम किससे बनाएंगे? एथीन के हाइड्रोजनीकरण से। हम किसको बनाएंगे? आपके किसको? एथिल अल्कोहल को। किसको बनाएंगे? एथिल अल्कोहल को। किससे बनाएंगे? एथीन के हाइड्रोजनीकरण से। ठीक है, देखिए कैसे बनती है। देखिए क्या होता है, एथीन का फॉर्मूला होता है C H two double bond C H two. क्या होता है? C H two double bond C H two. किसका फॉर्मूला है आपके पास? एथीन का। किसका फॉर्मूला है? एथीन। तो क्या होता है एथीन का formula? C H two double bond C H two. ये क्या है? एथीन। क्या आपके पास? एथीन। ठीक है, क्या है? एथीन। ठीक है, उसके बाद एथीन, ठीक है, छोटे ही की मात्रा आएगी एथीन। इसके हाइड्रोजनीकरण से कैसे बनाएंगे? प्लस क्या करेंगे इसमें? प्लस एच टू। किसकी उपस्थिति में करते हैं ऐसा? ऐसा करते हैं 200 वायुमंडलीय दाब, एटीएम प्रेशर और 573 केल्विन क्या होगा? ताप होगा। केल्विन क्या होगा? ताप। जब ये रिएक्शन करती है एथीन का हाइड्रोजनीकरण करते हैं 200 एटीएम प्रेशर पर और 573 केल्विन पर, तो आपका बनता है C2H5OH और इसका नाम क्या होता है? एथिल अल्कोहल। क्या होता है? एथिल अल्कोहल। ठीक है, एथिल अल्कोहल। दूसरी विधि, दूसरा हम किससे बनाएंगे? किसको? एथिल अल्कोहल को। ठीक है, एक औद्योगिक विधि होती है। दूसरी कौन सी विधि है? औद्योगिक। बड़े पैमाने पर किस तरह से बनाई जाएगी? औद्योगिक विधि। ठीक है, कौन सी विधि है? औद्योगिक विधि। दूसरी आपके पास औद्योगिक विधि, वो क्या विधि है? देखिए, औद्योगिक विधि में हम क्या करते हैं, जो स्टो आपके पास स्टार्च होता है, क्या होता है? स्टार्च। स्टार्च का फॉर्मूला होता है क्या? C six H ten O five. क्या होता है स्टार्च का? C six H ten O five N molecules two. किसका फॉर्मूला होता है? स्टार्च का।
ठीक है, इसके एन मोल लेंगे जल के तो क्या बनता है, किसकी उपस्थिति में ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर इंपॉर्टेंट है डायस्टेज। किसकी? डायस्टेज एंजाइम होता है एक, क्या हो जाता है? एंजाइम। इसकी उपस्थिति में जब अभिक्रिया करते हैं तो बनता है एन मोल किसके, सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, इसका नाम होता है माल्टोज। क्या होता है? माल्टोज। अब ये माल्टोज सी बारह एच बाईस, सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, क्या है ये? माल्टोज। ये जल से अभिक्रिया करता है माल्टेज की उपस्थिति में। एक एंजाइम है, क्या नाम है उसका? माल्टेज। क्या नाम है? माल्टेज। ये मिलता है यीस्ट से। किससे मिलता है? यीस्ट से। ठीक है, और डायस्टेज किससे मिलता है? माल्ट से। ठीक है, तो क्या बनता है यहाँ पर? बनता है glucose, two C six H twelve O six. क्या बनता है? ग्लूकोज। और जब आप इस ग्लूकोज को अभिक्रिया किसकी उपस्थिति में करते हैं? C six H twelve O six. किसकी उपस्थिति में करते हैं? जाइमेज। किसकी? जाइमेज की उपस्थिति में। ये भी कहाँ से मिलता है? यीस्ट से। किससे? यीस्ट से। तो क्या बनता है? C two H five O H. हमें क्या चाहिए था औद्योगिक विधि में? एथिल अल्कोहल बहुत बड़ी मात्रा में चाहिए होता है, प्लस कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है। तो ये क्या है आपके पास? एथिल अल्कोहल। क्या है? Ethyl alcohol. इसमें अभिक्रिया में आपसे ये भी पूछ लिया जाएगा कि ये जो बने हैं किसकी उपस्थिति में, एंजाइम, किस एंजाइम की उपस्थिति में बने हैं। ठीक है, ये डायस्टेज की उपस्थिति में, ये माल्टोज की उपस्थिति में, और ये किसकी उपस्थिति में? जाइमेज। किसकी उपस्थिति में? जाइमेज की उपस्थिति में बने हैं। इसको याद करने की एक ट्रिक होती है। ठीक है, क्या ट्रिक होती है देखिए, सबसे पहले स्टार्च का लिखते हैं एस, डायस्टेज का डी और माल्टोज का एम, तो क्या बन गया? एस डी एम। क्या बन गया? एस डी एम, जिसका रिजल्ट आया है। ठीक है, क्या है ये एस डी एम? एस का मतलब होता है स्टार्च, किस में कन्वर्ट हो जाता है? माल्टोज में। किसकी उपस्थिति में? डायस्टेज की। किसकी उपस्थिति में? डायस्टेज की। दूसरे के याद करने की ट्रिक, मा मा जी, माल्टोज से मा, माल्टेज से मा और ग्लूकोज से जी, तो क्या बन गया? मा मा जी। माँ का मतलब माल्टोज किस में बदल जाता है? जी का मतलब ग्लूकोज में। किसकी उपस्थिति में? माल्टेज की। और तीसरे को याद करने की ट्रिक होती है, ये क्या है? C six H twelve O six, ये था आपका ग्लूकोज, तो गी जा ई। क्या है? गी जा ई। क्या है? गी जा ई। जी का मतलब ग्लूकोज ethyl alcohol में बदल जाता है, किसकी उपस्थिति में? जाइमेज की। तो ये दूसरी विधि है औद्योगिक विधि, किसको बनाने की? एथिल अल्कोहल के निर्माण की। दूसरी विधि क्या है आपके पास? औद्योगिक विधि। ठीक है, तो हमने एथिल अल्कोहल के निर्माण की दो विधि देख ली, एक एथीन से, किससे बनाते हैं? एथीन से, और दूसरा किससे बनाते हैं हम? किससे बनाते हैं दूसरा बताइए, दूसरा किससे बनाते हैं हम? औद्योगिक विधि। ठीक है, जो जौ वगैरह में स्टार्च होता है उसके किण्वन से बनाई जाती है। ठीक है, अब देखते हैं हम इसके भौतिक गुण। किसके भौतिक गुण? ethyl alcohol के भौतिक गुण। ठीक है, क्या देखेंगे? भौतिक गुण। ठीक है, तो इसके भौतिक गुण में पहला भौतिक गुण होता है क्या? देखिए, जो आपके पास ethyl alcohol होता है, क्या नंबर वन पहला होता है ये एक रंगहीन, कैसा द्रव होता है? रंगहीन और ज्वलनशील। ज्वलनशील, इसमें आग लग सकती है। ज्वलनशील क्या होता है? द्रव है। ज्वलनशील क्या है? द्रव है। दूसरा, इसका क्वथनांक, क्वथनांक कितना होता है? 78 डिग्री सेल्सियस। कितना होता है? 78 डिग्री सेल्सियस। अगर आप पानी और एथिल अल्कोहल को मिला दिए और दोनों को उबालने के लिए, वाष्पित करने के लिए रख दें, तो पहले वाष्पित कौन हो जाएगा? Ethyl alcohol. क्यों? क्योंकि जल का क्वथनांक 100 डिग्री सेल्सियस होता है और ethyl alcohol का 78 डिग्री सेल्सियस। तीसरा भौतिक गुण, इसके अंदर तीक्ष्ण गंध आती है। कैसा गंध वाला है? तीक्ष्ण गंध वाला। इसमें एक हल्की सी दुर्गंध आती है, तो इसको बोल सकते हैं हम दुर्गंध, इसके अंदर से आएगी। और फोर्थ इंपॉर्टेंट है, ओ एच देखकर ये मत समझना कि ये क्षार होता है, नहीं, ये इसका समूह होता है और ये उदासीन होता है। कैसा होता है? उदासीन। कैसा होता है? उदासीन। तो एथिल अल्कोहल कैसा होता है? उदासीन होता है। कभी आप लिखो कि उदासीन, ये एथिल अल्कोहल में देखें C2H5OH, इसमें ओ एच आ रहा है, तो क्या होगा ये? क्षार नहीं, ये कैसा होता है? उदासीन। अब इसके रासायनिक गुण की बात करते हैं। कौन से गुण? रासायनिक गुण। ये आप नोट कर सकते हैं अपनी कॉपी में, ठीक है। इनमें से सारे पार्ट या कुछ पार्ट आपसे एग्जाम में पूछ लिए जाएंगे, ठीक है। रासायनिक गुण, इसके रासायनिक गुण देखते हैं क्या होते हैं। देखिए, पहला रासायनिक गुण है, इंपॉर्टेंट है, सोडियम से अभिक्रिया। किससे अभिक्रिया? सोडियम से।
सोडियम से अभिक्रिया, ठीक है। तो इसकी अगर सोडियम से अभिक्रिया की जाए तो क्या बनता है? देखिए ethyl alcohol का फॉर्मूला होता है C two H five O H. इसकी अभिक्रिया करनी है किसके साथ? सोडियम के। किसके साथ? सोडियम के। तो क्या बनता है? C two H five O और एन ए, और क्या बनेगा? एच टू। कौन सी गैस निकलती है? हाइड्रोजन। इसको बैलेंस कर लेंगे, टू टू इधर और टू एन ए इधर। तो कौन सी गैस निकलती है? हाइड्रोजन। और इसका नाम होता है sodium ethoxide, ethoxide, sodium ethoxide. तो क्या बनता है? सोडियम से अभिक्रिया करेगा अगर एथिल अल्कोहल इंपॉर्टेंट है, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो क्या बनता है? Sodium ethoxide. क्या बनता है? Sodium ethoxide. दूसरा भौतिक गुण हम देख सकते हैं क्या? दूसरा हैलोजन अम्लों से अभिक्रिया, जिसमें सी एल आएगा, बी आर आएगा, उनको बोलते हैं हैलोजन अम्लों से अभिक्रिया, जैसे आपका एच सी एल। क्या होता है? एच सी एल। तो हैलोजन अम्लों से अभिक्रिया करेंगे, क्या बनेगा? देखिए C two H five O H, किससे अभिक्रिया? हैलोजन यानी कि एच सी एल। ये एक अम्ल होता है एच सी एल, इसका नाम होता है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। इसकी अभिक्रिया अगर आप इसको गर्म करेंगे किसके उपस्थिति में? जिंक क्लोराइड की। किसकी? जिंक क्लोराइड की। तो ये जो सी एल है ये ओ एच को क्या कर देगा? विस्थापित। तो C two H five O H की जगह पर क्या आ जाएगा? C two H five O H की जगह पर क्या आ जाएगा यहाँ पर? सी एल। और क्या बाहर निकल जाएगा यहाँ से? देखिए, देखिए ओ एच और एच क्या बना लेगा? एच टू ओ। क्या बना लेगा? एच टू ओ। तो यहाँ पर बचेगा C two H five C L plus H two O, और इसका नाम होता है एथिल क्लोराइड। क्या होता है? Ethyl chloride, ethyl chloride. तीसरा नंबर तीन, सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल से अगर इसकी अभिक्रिया सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल से की जाए तो क्या बनता है? देखिए अगर सी जो हमारे पास एथिल अल्कोहल होता है उसका सूत्र होता है C two H five O H. इसकी अभिक्रिया आप करते हैं मोस्ट इम्पोर्टेंट किसके साथ? H two S O four के साथ। किसके साथ? H two S O four के साथ। तो क्या बनता है यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, देखिए एच टू ओ बाहर निकल जाएगा, ये एच और ये एच टू इसका OH और इसका एक H क्या निकल जाएगा बाहर, एक H बचेगा इसमें, तो यहाँ बचेगा आपके पास C2H5HSO4 और क्या बाहर निकल जाएगा, पानी, H2O। इसका नाम क्या होता है, ethyl hydrogen sulphate, ethyl hydrogen sulphate, ethyl hydrogen sulphate. जब आप इस एथिल हाइड्रोजन सल्फेट की अभिक्रिया C2H5HSO4 से की अभिक्रिया इसको 160 से 170 ये पूछा जाता है, डिग्री सेल्सियस पर गर्म करेंगे। <coughs> क्वेश्चन आएगा कि अगर एथिल अल्कोहल की अभिक्रिया सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में 160-70 डिग्री सेल्सियस से की जाए तो क्या बनता है, तो वो डायरेक्ट अभिक्रिया रिएक्शन नहीं करता, पहले वो किस में बदलेगा, एथिल हाइड्रोजन सल्फेट में, और फिर ये टूटेगा C2H4 plus क्या बनेगा आपके पास, H2SO4, C2H4 और C2H4 का नाम है एथिलीन। तो ये एथिलीन के निर्माण की विधि भी है। क्या है, एथिलीन के निर्माण की विधि। इसका फॉर्मूला होता है C2H4। क्या होता है, C2H4। तो ये आपको क्या करना है, याद रखना है। अब लास्ट इसके देखते हैं हम उपयोग। क्या देखते हैं, उपयोग। किसके उपयोग, एथिल अल्कोहल के क्या-क्या उपयोग होते हैं। इसी तरह से आप पूरा क्वेश्चन आएगा छः नंबर में, तो इसी तरह से लिखना है जो जो पूछा जाएगा। ठीक है, ज़रूरी नहीं है आपको सारी चीज़ें लिखनी है, जो पूछा जाए वही आपको लिखना है। ठीक है, तो उपयोग में आप इसको उपयोग लिख सकते हैं, नशीले पदार्थ बनाए जाते हैं इससे, नशीले पदार्थ पदार्थों के रूप में उपयोग किया जाता है ethyl alcohol का। सेकंड, इसको विलायक के रूप में भी इस्तेमाल करते हैं कई चीज़ों को घोलने के लिए, विलायक के रूप में। तीसरा उपयोग इसका पावर ईंधन के रूप में करते हैं। किसके रूप में, ईंधन के रूप में। और ईंधन के रूप में किसका यूज करते हैं, पावर अल्कोहल का। किसका यूज करते हैं, पावर अल्कोहल का। किसके रूप में, पावर अल्कोहल में। अब पावर अल्कोहल क्या होता है, ठीक है, ये पावर अल्कोहल क्या है, तो पावर अल्कोहल किस किस का मिक्सचर होता है, एक लिक्विड मिक्सचर होता है। लिक्विड मिक्सचर का मतलब द्रव, द्रव्य मिश्रण। क्या होता है, द्रव मिश्रण। किस किस का मिश्रण होता है, पेट्रोल, पेट्रोल की डिमांड इतनी ज़्यादा है कि आप खाली पेट्रोल देंगे तो आप पेट्रोल पूर्ति नहीं कर सकते। तो पेट्रोल के साथ कुछ एथेनॉल यानी कि ethyl alcohol और कुछ मात्रा में बेंजीन को मिला दिया जाता है। किसको मिला दिया जाता है? बेंजीन को। तो ये कहलाता है आपका पावर अल्कोहल। क्या कहलाता है? पावर अल्कोहल। ठीक है, तो पावर अल्कोहल में पेट्रोल, ethyl alcohol और बेंजीन को क्या कर दिया जाता है? मिला दिया जाता है, जिसका प्रयोग ऑटोमोबाइल सेक्टर में ईंधन के रूप में करते हैं। किसके रूप में करते हैं? फ्यूल के रूप में। फ्यूल के रूप में यानी कि ईंधन के रूप में करते हैं हम किसका? पावर अल्कोहल का यूज। तो ये और चौथा एक और लिख सकते हैं आप, फोर्थ। फोर्थ क्या है? जो अगर शरीर में कहीं घाव हो गया है, क्या हो गया है? घाव। तो घाव पर देखा होगा एंटीसेप्टिक, एंटीसेप्टिक, एंटीसेप्टिक के रूप में किसका इस्तेमाल करते हैं? परिशोधित स्पिरिट का। किसका इस्तेमाल करते हैं? परिशोधित स्पिरिट। ये क्या होता है? परिशोधित स्पिरिट। इसके अंदर पिचानवे परसेंट क्या होता है? C2H5OH, और बाकी पाँच परसेंट क्या होता है इसके अंदर? पानी होता है। पाँच परसेंट क्या होता है? पानी। तो इस तरह से आपका ethyl alcohol का चैप्टर या टॉपिक कंप्लीट होता है। तो शेयर कीजिए सभी को और मिलते हैं एक और नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।